हेलो फ्रेंट्स वेलकम डू मैं चैनल ओडिसा पब्लिक सर्विस कमिशन से निगल कर आ रहे ही बहुत बड़ी भरती और जो है असिस्टन्ट एक्जुगेटिव इंजीनियर का इलेट्रिकल में ग्रूप ए बेकंसी है और एलिजिबिलिटी केट्री क्या है एपले करने का ला अप्लिकेशन टू भी मेड अवलेबल अन वेप्सेट आपका जो एपसेट ओपीएसिदोट ओपीएसि ओनलाइंड गउप.in पर आपका 59.19 तो आट एगार ओन स्थस्व तक आपका उनलाइन रहेगा और इसभी आगर एगर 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 उनीस इसदी लास्ट एट अप पे पोस्ट है अंडर एलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट में आपका है एनर्जी डिपार्टमेंट में और बेकेंसी पोजिशन आपका दिया हुआ है टोटल कुल्पद आपका 31 है UR 15, ACBC 9, SC5, ST2 इस तरह आपका 31 पोस्ट है पेमिल के लिए 10 पोस्ट है और educational qualification जो आपका है वो candidate must hold degree in electrical engineering और unequivalent qualification from a requisite university और institution requisite by the government of or he or she must be an associated master of institution of engineers in India of India in electrical engineering आपका ये qualification होना चाहिए आपका और देखते हैं और क्या क्या है और application fees जो आपका है वो आपको 500 रुप्या देना होगा जो की non-rependable है आपका और SCST और फेजी का लिए कोई भी फीज देना नहीं होगा और आपका ये एक्जाम होगा रिटिन एक्जाम और पायवा बोस्टेस्ट में आपका सिलेक्शन होगा और place of examination आपका जो है बोदेखिशन पोस्ट आपका कटक आपका कटक इडवे अल्सो भी हेल्ड भुबनेश्वर बालेश्वर संबलपूर वारामपूर टोटल फाइब जोन में आपका एक्जाम होगा और और उसके अलाबा और कुछ भी जानकारे के लिए आप हमें कमेंट बक्स में कमेंट पूछ सकते हो हम आपका जोरू हेल्प करेंगे थैंक यो प्लिस सब्सक्राइब माय चैनल